अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम S O C six zero nine qualitative research method के लेसन नंबर ट्वेंटी टू को डिस्कस करेंगे। Tools for data collection in qualitative research, topic seventy three. इसके अंदर टूल्स का जिक्र किया गया है, इंटरव्यू गाइड है, चेकलिस्ट है, एक्सेल शीट है। इन सबको वन बाय वन डिटेल से देखते हैं। यहाँ पे भी जिक्र है, बट हम जो हैं सबका जिक्र किया हुआ है इन्होंने वन बाय वन डिटेल से, तो हम डिटेल से ही देखते हैं। Interview guide, list of topics, events, यानी कि एक टॉपिक्स की लिस्ट बना ली जाती है जो इवेंट्स होते हैं या टॉपिक्स कह लें, इवेंट्स कह लें, कोई भी, और फिर इसमें नाम इस्तेमाल करने से अवॉइड किया जाता है, ठीक है, और कॉन्फिडेंशियल रखे जाते हैं नाम। तो इस तरह है कि असलम हुसैन है तो ए एच नाम रख लेंगे, इस तरह उनके जो हैं वो फर्स्ट लेटर जो वो इस्तेमाल किए जाते हैं। तो इसके अलावा इन चीज़ों को डॉक्यूमेंट्स की फॉर्म में लाया जाता है। डिफरेंट इंटरव्यू गाइड्स के दौरान डिफरेंट किस्म के सवाल पूछे जाते हैं। General question, personal question, sensitive and common understanding के क्वेश्चन होते हैं। ये आगे भी आएगा सेम टॉपिक, इसको यहीं पे समझ लें कि जनरल क्वेश्चन के अंदर इसमें आमतौर पर जो है वो जनरल रूटीन के सवालात पूछे जाते हैं कि वायलेंस के हवाले से आपका क्या ख्याल है, मुआशरे में वायलेंस कितनी है, इस तरह के सवालात। पर्सनल क्वेश्चन के अंदर इसके बाद कुछ हद तक पर्सनल सवालात शुरू किया जाते हैं। आपको वायलेंस पसंद है, आपको वायलेंस से डर लगता है, या इस तरह की चीज़ें। सेंसिटिव क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि बहुत ज़्यादा जो है वो इंटीमेट क्वेश्चंस किए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर कि बेड पर होने वाले जो काम हैं उनकी मुतल्लिक भी सवालात किए जाते हैं, मतलब कि इतना ज़्यादा जो है इसके अंदर सेंसिटिव क्वेश्चन भी किए जाते हैं। कॉमन क्वेश्चन, जब सवालात ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएं तो उसको फिर आम सवालात की तरफ ले जाता है बंदे की तरफ, क्योंकि बंदा जो होता है ना ज़्यादा देर तक पर्सनल सवालों का जवाब, सेंसिटिव सवालों का जवाब नहीं दे पाता, तो उसको रिलैक्स करने के लिए कुछ देर के लिए दोबारा से उससे कॉमन सवाल, जनरल सवाल करने शुरू कर दिए जाते हैं, और फिर जब वो थोड़ा रिलैक्स हो जाता है उसके बाद दोबारा उसको फिर उन सवालात की तरफ ले जाते हैं। ये भी व्यूअर्स हमारा लेसन ख़त्म हो चुका है। I hope कि आपको समझ आ गई होगी। आखिरी में इंटरव्यू गाइड के अंदर हमने चार तरह के टाइप्स पढ़ी हैं, general, personal, sensitive and common questions. मिलते हैं जल्दी अपने नेक्स्ट लेसन में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।